Assalam O Alaikum viewers, this is Bilal Qasim again with lecture 3। ठीक है, आज जो है मैं आपके लिए लेकर आया हूँ लेक्चर नंबर 3 जो कि है could के बारे में। Now what is could? Could is also a modal verb. Could भी एक modal verb है। जैसे कि मैंने बताया था modal verb के बहुत सारे यूजेस होते हैं। तो could का आज हम पहला यूज़ पढ़ेंगे और वो है we use it for showing past ability. ठीक है, पास्ट की एबिलिटीज़ को, काबिलियतों को English में बताने के लिए हम could का इस्तेमाल करते हैं। ठीक है भाई, could को क्यों इस्तेमाल करते हैं? एबिलिटीज़ को बताने के लिए। कौन सी एबिलिटीज़, किस तरह की एबिलिटीज़ भैया? पास्ट की एबिलिटीज़। ठीक है, वो सारी की सारी चीज़ें जो हम पास्ट में कर सकते थे, जो चीज़ें हम पास्ट में कर सकते थे, उन तमाम चीज़ों को अगर हमें English में बताना है तो वो हम could के ज़रिए से बता सकते हैं। जैसे नुसरत फ़तेह अली ख़ान साहब जो है वो बहुत सारे सॉन्ग्स गा सकते थे, तो ये उनकी एबिलिटी थी। और हम पतंग उड़ा सकते थे, वो क्रिकेट खेल सकते थे, तुम वीडियो बना सकते थे, आ, लोग सेल्फी नहीं ले सकते थे क्योंकि पास्ट में स्मार्टफोन्स नहीं थे, तो लोग सेल्फीज़ नहीं ले सकते थे। इस तरह की एग्जांपल्स यानी इस तरह के सेंटेंसेस को अगर आपने English में बनाना है तो वो आप could से बना सकते हैं, यानी कि could की मदद से English में उस तरह के सेंटेंसेस को बना सकते हैं। तो देखते हैं कुछ सेंटेंसेस ताकि आपको बआसानी समझ आ जाए। जैसे फर्स्ट सेंटेंस है मेरे पास, he could see without glasses. जैसे for example if I just say I could see without glasses, कि मैं बिना चश्मों के देख सकता था। ठीक है, now I have to wear. ठीक है, अब मुझे ये ग्लासेस, ये चश्मे पहनने पड़ते हैं, लेकिन पहले पास्ट में, कब? पास्ट में मैं बिना चश्मों के देख सकता था। इसी तरह से अगर उसकी बात हो रही है तो he could see without glasses. ठीक है, let's talk about our second example. जैसे we could not write in childhood, हम बचपन में नहीं लिख सकते थे। ठीक है, जब हम जाहिर सी बात है छोटे थे तो तब आ, हमें लिखना नहीं आता था, तो तब हमारे पास ये एबिलिटी यानी हम में ये एबिलिटी नहीं थी, तो हम नहीं लिख सकते थे। We could not write, negative sentence हो गया। ठीक है, we could not write in childhood.
Okay, last example, could you take benefit from my videos. ठीक है, जैसे कि आप जानते हैं कि मैं वीडियोस नहीं बनाता था, मगर अब मैं वीडियोस बनाने लगा हूं और आप यकीनन देखने लगे हैं। तो आपसे सवाल है, यानी कि क्या आपके पास ये एबिलिटी थी, क्या आप आ, के अंदर ये काबिलियत थी वीडियोस देखने की पहले? जब जाहिर सी बात है मैं बना ही नहीं रहा था तो आप देखेंगे कैसे, है कि नहीं? तो could you take benefit from my videos, क्या आप मेरी वीडियोस से फ़ायदा उठा सकते थे, क्या आप मेरी वीडियोस का फ़ायदा ले सकते थे? तो आई होप क्लियर है आपको, आपको समझ आ गया होगा कि भाई could को हम क्यों यूज़ करते हैं पास्ट की एबिलिटीज़ को बताने के लिए, मतलब वो तमाम तर एबिलिटीज़ जो हमारे अंदर पास्ट में थी, या अगर नेगेटिव बनाएंगे तो नेगेटिव हमारे अंदर वो एबिलिटीज़ नहीं थी। वेल, उर्दू में ये जो सेंटेंसेस हैं could वाले सेंटेंसेस, उनकी कुछ मीनिंग होती है इस तरह से, सकता, सकता था, सकती थी या फिर सकते थे। ठीक है, जैसे उर्दू में हम बहुत सारे एग्जांपल्स कह सकते हैं, जैसे मैं कपड़े नहीं धो सकता था, ठीक है, मैं आ, गाना नहीं गा सकता था, मैं नहीं बोल सकता था। जाहिर सी बात है जब हम छोटे थे तो तब हम नहीं बोल सकते थे। ठीक है, मैं इंग्लिश नहीं पढ़ा सकता था, वो इंग्लिश नहीं बोल सकता था। ठीक है, हम दुबई नहीं जा सकते थे, क्यों? क्योंकि हमारे पास एबिलिटी नहीं थी जाने की। अगर अब तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। आ, अब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।